हेलो दोस्तों, welcome to MS Excel series. आज क्लास 22 डिस्कस करेंगे और आज के लेक्चर का टॉपिक है Autosum एंड Product. ये दो टॉपिक है, दिख रहा है दो टॉपिक, बट इसके अंदर जो है वेरियस फॉर्मूला हैं वो हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में, राइट। अब यहाँ पे सिर्फ दो ही दिख रहा है, बट इंटरनल वेरी इंटरेस्टिंग, जो आपका आप जब ऑफिस में काम करोगे तो आपकी इफिशियंसी, वर्क इफिशियंसी काफ़ी बढ़ा देगा। इसके अंदर जो वेरियस फार्मूला हैं, राइट, उसको यूज जब आप करेंगे तो आपकी इफ़िशियंसी और आपका टाइम दोनों जो है काफ़ी इफ़ेक्टिव होगा। आपका टाइम कम लगेगा एंड आपकी जो है इफ़िशियंसी वर्क की बढ़ जाएगी और आप स्मार्ट जो है एक्सेल यूजर बन जाओगे, राइट दोस्तों। तो चलिए देखते हैं आज के क्लास को, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप अगर E education चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो है आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन भी मिलता रहे और सॉफ्टवेयर नॉलेज भी मिलता रहे। जैसे कि MS office एक जो हमने स्टार्ट किया है, जिसमें कि आपको एक्सेल सिखाया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं 22 लेक्चर हो चुका है इसका, और आज थर्ड लेक्चर जो है हम स्टार्ट करने वाले हैं MS word का। दो लेक्चर हम ऑलरेडी कर चुके हैं, अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है दोस्तों। तो उसके बाद पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन ये भी हम स्टार्ट करने वाले हैं। वो आप लोगों पे डिपेंड करता है आप लोग कितना जल्दी रिस्पॉन्स करते हो, राइट, कितना ज़्यादा देखते हो, राइट दोस्तों। तो चलिए देखते हैं, आज का स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, और डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप वहां जाके जो है टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। करियर से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो या कुछ भी हो, आप वहां पे कमेंट कर सकते हैं। वहां पे आपको वेरियस अदर्स थिंग्स भी मिलेंगे, राइट। अभी जो है E education चैनल स्टार्ट करने जा रहा है मंथली, जैसे कि प्रतियोगिता दर्पण होता है एक मंथ का, एवरी मंथ का, लाइक ये अभी चल रहा है अगस्त, तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, एवरी मंथ का जो है नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड कराएगा, राइट। आपको PDF भी मिल जाएगा, आपको जो है वीडियो भी मिलेगा, एवरीथिंग। तो चलिए डिस्कस करते हैं। वीडियो के लास्ट में 3 नोटिफिकेशन मिलेगा। एक जो है 21 का क्लास मिलेगा एक्सेल का, जिसमें कि हमने चार्ट डिस्कस किया था लास्ट क्लास में। हम चार्ट बनाने के लिए हम जाने थे इसमें, राइट। चार्ट कैसे बनाते हैं, वेरियस काइंड ऑफ चार्ट, बहुत इंटरेस्टिंग क्लास रहा है वो, राइट, वो भी आप देख सकते हैं। और दो गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे देखिए ऑटोसम, होम मेनू पे जाना है आपको, एंड ऑटोसम, ये देखिए आपका यहाँ पे ऑटोसम है, तो इसके लिए आपको सम करना है। तो यहाँ पे देखिए ऑटोसम के अंदर भी बहुत सारे जो है आपके पास ऑप्शन है, तो वो सारा कुछ हम कवर करेंगे। तो सबसे पहले इसको ये देखिए, मैं ऑलरेडी इसको ऑटोसम, इसको पहले खाली कर देते हैं हम, ठीक है। Clear content, right, clear content हो गया। अब देखिए इसमें जो है आपको क्या करना है, अब इसमें आपको यहाँ पे अगर नॉर्मली आप करेंगे बिना फॉर्मूला के तो इक्वल टू का साइन देंगे, एंड आपको क्या करना है, ब्रैकेट क्लोज करना है यहाँ से, एंड then यहाँ से लेके यहाँ तक आप सिलेक्ट कर लेंगे एंड ब्रैकेट आप क्या करेंगे, क्लोज करेंगे। ये देखिए ये डिफ़ॉल्ट, सॉरी, यहाँ से आपको क्या करना है, इक्वल टू का करना है एंड सॉरी इक्वल टू का करना है एंड यहाँ से आप सम का ऑप्शन लेंगे, यहाँ से आप सम का ऑप्शन लेंगे और इस सब को आप सिलेक्ट कर लेंगे। ये आ नहीं रहा है, सॉरी, देखते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस सभी को ऐड करना है। इस सभी को ऐड करने के लिए यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आप सम का ऑप्शन क्लिक करेंगे एंड ये सिलेक्ट हो गया। आप इसको सिर्फ सिंपली इंटर कर देना है, तो ये आंसर आ गया आपका, राइट। अब दूसरा, अब जो है जो मैं ट्राई कर रहा था पहले, तो वो अभी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे गए, ब्रैकेट जो है आपका क्लोज किया, स्टार्ट किया एंड then फिर जाके आपका जो है एवरी जो है इस पे ऐसे करके एंड then फिर प्लस का सिंबल करके एवरी जो है सेल में जाके प्लस का साइन डाल के, है ना, एवरी पे जाके प्लस का साइन डाल के, राइट, जितने भी इसमें आपके सेल्स हैं सबको आपको जो है क्या करना है, ऐड करना है, ऐड करना है each and manually, right, manually आपको ऐड करना है एंड then फिर जाके आपको ये देखिए ये हो गया एंड ब्रैकेट आपको क्लोज करना है एंड इंटर करना है। तो ये देखिए ये फॉर्मूला लग गया। तो ये एक लेंदी प्रोसेस है, बहुत लंबा प्रोसेस है, बट अगर आप यहाँ से फॉर्मूला के थ्रू जाते हैं, जैसे कि इस पे आपको फॉर्मूला लगाना है, राइट, इसको सम करना है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जिस फर्दर सेल में जहाँ पे आपको वैल्यू चाहिए वहाँ पे आप इसको क्लिक करेंगे तो ये ऑटो सम लेता है, है ना। इसको आप जैसे इंटर मारेंगे तो ये पूरा सिलेक्ट कर लिया, ये यहाँ से यहाँ तक। तो ये इजी है। अगर सपोज कीजिए एक ऑटो सम, एक सम का एक और ऑप्शन, अगर कहीं और आपको सम करना है, सपोज कीजिए किसी और सम, किसी चीज़ को आपको कैलकुलेट करना है, तो यहाँ पे आप किसी भी सेल में जाके आप कर सकते हैं, इक्वल टू का साइन देंगे एंड then किसी भी वैल्यू को जिसको आपको करना है तो उसको आप सेलेक्ट कीजिएगा, फिर प्लस का साइन दीजिएगा, फिर जिस भी वैल्यू को आपको ऐड करना है, सपोज कि इस वैल्यू को ऐड करना है तो वो आप सेलेक्ट करेंगे एंड इंटर करेंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। या सपोज करें आपके पास कोई भी वैल्यू नहीं है, आप मैनुअली करना चाहते हैं तो इक्वल टू का साइन डालेंगे एंड then फिर जाके जो भी वैल्यू आपको मैनुअली ऐड करना है, सपोज कीजिए कि आपके पास $2000 थे तो $2000 राइट आपको यहाँ पे मिले एंड फिर आपको जो है एक्स्ट्रा बोनस में $20 और मिला, तो आपको ये ऐड करना है, 23 मिला तो आपको ऐड करना है, तो यहाँ से मैनुअली आप इतना कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हो गई।
राइट। अब यहाँ पे देखिए जो भी फॉर्मूला, जो भी टोटल फॉर्मूला आपका होता है जिस सेल में लगा, अगर वही जो है जो एक ये रो है, इस रो में जो फार्मूला लगा वही फार्मूला आप जितने इंटायर रो रेस्ट रो है उसमें अगर आप लगाना चाहते हैं तो आपको सिंपली क्या करना है, सभी में जाके जैसे वन बाय वन नहीं करने की ज़रूरत है आपको बिल्कुल नहीं करना है। आपने एक रो में अगर फार्मूला लगा दिया, अगर वही फार्मूला सभी में आपको यूज करना है तो वन बाय वन करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली क्या करना है, लास्ट वाला जो लगाया आपने उस पर आपको क्लिक करना है एंड उसको जो राइट कॉर्नर पे क्लिक करके जो प्लस का सिंबल दिखाएगा, माउस वहाँ ले जाके आप उसको सिंपली स्क्रॉल डाउन कर देंगे, राइट। तो आपका ये फॉर्मूला ऑटोमेटिक लग जाएगा। यहाँ पे देखिए सेम आ गया, तो यहाँ सेम नहीं आना है, आपको फॉर्मेटिंग में लाना है, राइट। फॉर्मेटिंग में तो ये यहाँ पे एक मिनट, आपने यहाँ पे एक ये वैल्यू सेम क्यों आया, राइट। तो यहाँ पे आपको सम करना है इसका, तो आपको सिंपली जो है यहाँ पे सम लेना है, राइट, इसका यहाँ से लेके यहाँ तक का आपने इंटर किया, ये वैल्यू आ गया आपका, राइट। अब इसको स्क्रॉल डाउन आप करेंगे, राइट, ये देखिए वैल्यू आ गई आपकी, है ना। एक बार और करते हैं इसको, राइट, ये देखिए वैल्यू आ गई सबकी डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू। अब इस एक बार और करते हैं इसको, है ना, आपको कोई कंफ्यूजन ना हो जाए, राइट। क्लियर कंटेंट करते हैं आप। ये मैनुअली तो आप जान गए कैसे आपको करना है। मैनुअली बराबर का सिंबल दिया, ब्रैकेट क्लोज स्टार्ट किया and then each and every cell जिसको भी आपको ऐड करना है प्लस का साइन करके, है ना, जिसको भी आपको करना है प्लस का साइन करके, राइट। तो ऐसे आप ये आपका जो है ये मैनुअली हो रहा है, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं, राइट। तो ये चीज़ें होगी, ये ब्रैकेट क्लोज कीजिए, आपके पास वैल्यू आ गई 415, राइट। अब दूसरा क्या है जो शॉर्टकट है दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, कहीं बराबर की साइन नहीं डालना है, कहीं इक्वल टू की साइन नहीं डालना है। जिस सेल में आपको वैल्यू चाहिए उस पर आपको क्लिक करना है उस सेल में, और सम का ऑप्शन क्लिक करना है, तो ये ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट ये सिलेक्ट कर लेगा। उसके बाद आपको ये इंटर करना है, तो ये वैल्यू आ गई, ठीक है। तो उसी तरह अगर आपको दूसरे वैल्यू पे जाना है तो आप सिंपली इसको क्या करेंगे, इसको स्क्रॉल डाउन कर देंगे। ये जो है वैल्यू आपकी सब की जो है सम आ गया, ईच एंड एवरी जो आपका रो है उसका वैल्यू यहाँ पे आ गया। अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये चीज़ सीख के कैसे ऐड ऑन करना है, सम कैसे करना है। अब इसमें जो दूसरा फीचर्स हैं सम के अलावा वो क्या है, सपोज यहाँ पे बोलेगा, ये आप यहाँ पे टोटल कर लीजिए, यहाँ ये रखिए यहाँ पे टोटल, यहाँ पे आप टोटल बनाइए, टोटल, ठीक है। ये टोटल का हमने एक कॉलम बना लिया, राइट। इसको यहाँ पे बॉर्डर डाल देते हैं, ठीक है। तो हमने ये डाल दिया। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, टोटल वैल्यू चाहिए। तो इसका आप क्या करेंगे, आप इसको कुछ नहीं, सिंपली इसका आपको करना है, यहाँ पे इसका भी ऐड करना है, टोटल कितने नंबर आए सबको मिला के। तो इसको आपको क्या करना है, सम करना है। तो ये वैल्यू आ गई आपकी, है ना, 8709 मार्क्स टोटल 21 बच्चों को मिला के मिला, राइट। तो ये है, ये हो गया आपका। तो अगर आपको यहाँ पे टोटल मार्क्स नहीं चाहिए, आपको कुछ और चाहिए, तो इसको हटाते हैं। क्या आपको चाहिए, आपको एवरेज मार्क्स, सभी बच्चों का एवरेज मार्क्स आपको चाहिए। तो यहाँ पे आप एवरेज पे क्लिक करेंगे तो आपके मार्क्स आ गए, राइट। 444 एवरेज मार्क्स है। दूसरा इसमें क्या है फीचर्स दोस्तों, दूसरा यहाँ पे अगर आपको क्या चाहिए इसमें, अगर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए कि सबसे ज़्यादा मार्क्स किसके आए, तो मैक्सिमम या मिनिमम जो भी चाहिए, जैसे मैक्सिमम चाहिए तो मैक्सिमम पे क्लिक करेंगे और इंटर करेंगे। ये बाय डिफ़ॉल्ट एबव डेटा लेता है। अब यहाँ देखिए 460 मार्क्स जो है 21 बच्चों में से सबसे ज़्यादा मार्क्स 460 मार्क्स हैं, और वो किसके हैं, वो हैं आपके यहाँ पे देखिए अंकित श्रीवास्तव का, राइट। तो ये मैक्सिमम हो गया। अगर आपको मिनिमम चाहिए, राइट, यहाँ पे देखिए आपको ये इस सेल पे जाना है एंड यहाँ पे मिनिमम, जैसे आप मिनिमम करेंगे तो सबसे कम नंबर 365 मार्क्स जो है वो सबसे मिनिमम है, राइट। तो ये है मिनिमम। उसके बाद अगर आपको इसमें काउंट करना है कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं या क्या है, तो जैसे आप काउंट पे जाएंगे, नंबर ऑफ काउंट, ओह सॉरी गड़बड़ हो गया ना, यहाँ पे वहाँ सेलेक्ट कर लिया हमने, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको कितने काउंट करना है कि कितना वैल्यू है हमारे पास, तो काउंट the numbers, right. तो यहाँ पे count the numbers, number values, अगर यहाँ पे काउंट the numbers, ये देखिए टोटल कितने हैं, 21 है, राइट। ये 21 है। अगर यहाँ पे आप करें, यहाँ पे भी होगा काउंट the numbers, वहाँ नंबर्स नहीं थे that's why. देखिए काउंट the number 21, अगर हम यहाँ पे लेते हैं तो यहाँ पे नहीं आएगा, Count the numbers, ये वैल्यू मांग रहा है तो हमारे पास नंबर है ही नहीं, तो वैल्यू कहाँ से होगा। तो यहाँ पे अगर इसको हम कंसीडर करते हैं, let's check it out, it should be, देखिए आ गया है ना। तो ये काउंट the numbers, number को ही काउंट करेगा, ना कि आपका जो है न्यूमेरिक जो आपका टेक्स्ट वैल्यू है, टेक्स्ट जो है वो उसको नहीं काउंट करेगा, राइट। तो ये हो गया आपका सम। उसके बाद Autosum, Average, आपका मैक्सिमम, मिनिमम, ये सारा कुछ हमने देख लिया। एंड अब इसमें देखते हैं कि आपका मोर फंक्शन में क्या क्या है। मोर फंक्शन में देखिए साइन का है। साइन मतलब इसमें क्या होता है कि आपका निगेटिव पॉजिटिव साइन का मतलब नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे मतलब है कि आपका एंगल में साइन, राइट, जो रेडियन और जो आपने 10th में पढ़ा होगा, एक्चुअली ये चीज़ें जो है एडवांस में हम देखेंगे, राइट। और इसमें जो है आपका ये इफ़ का फॉर्मूला हमने यूज किया है, जैसे कि if proper लगा देते हैं एंड ऑल this thing, तो वो हमने देखा है, बट इसको एडवांस में हम देखेंगे, राइट। तो ये चीज़ें होगी। Hyperlink हमने देख लिया है, इफ़ का भी हमने थोड़ा सा देखा है, बट हम प्रीवियस क्लास में जिन्होंने नहीं देखा है वो प्रीवियस क्लास देख सकते हैं, राइट दोस्तों। तो ये इसमें बहुत सारे फंक्शंस हैं जो कि हम देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखिए कौन से टेनेंट जो है ये क्या होता है कॉन्सोनेंट, तो इसमें देखिए आपका सपोज कीजिए ये है आपका यहाँ पे टेक्स्ट वैल्यू मांग रहा है, है ना, टेक्स्ट वैल्यू सपोज कीजिए ये मांग रहा है, तो इसको हमने ओके कर दिया, तो ये देखिए टेक्स्ट वैल्यू ये आ गया, जहाँ जो भी वैल्यू चाहिए वो यहाँ से आ जाएगा, राइट। तो इस तरह का इसका क्या एग्जैक्टली क्या रूल है, क्या एप्लीकेशन है, यूज क्या है, वो हम जानेंगे, राइट। तो ये Autosum आज आपने जाना, राइट। अब हम चलते हैं प्रोडक्ट में, राइट। तो प्रोडक्ट में कोई भी ले लीजिए, प्रोडक्ट में यहाँ पे प्रोडक्ट कॉस्ट, ठीक है। तो अटेंडेंस कोई एक सीट ढूंढते हैं दोस्तों जिस पे हम वर्क कर सकें, राइट। बहुत सारा हमने ये देखिए इस सब पे इसमें देखिए number of goods, number of systems, ये नंबर वैल्यू, ये चार्ट हमने देखा था, और ये आपका जो बार कोड है वो कैसे बनता है। एक्चुअली हमारा ये जो 2007 है आपका हमारा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, अगर 2019 या 16 है तो उसमें जो है ये बार कोड किसी भी नाम का, किसी भी डिजिट का, किसी वैल्यू का बार कोड जो होता है, आजकल देख रहे हैं जो पेटीएम, गूगल या फिर आपका फ़ोन पे या फिर कोई भी बार कोड जो होता है वो कैसे बनता है, तो वो यहाँ पे बन सकता है। तो वो ये फॉर्मूला है, राइट। तो वो मैं आपको बताऊँगा। उसके बाद ये सब चीज़ें हैं। अब यहाँ पे देखिए आपका कोई हमारे पास वैल्यू आएगा? कोई वैल्यू हमारे पास नहीं है जहाँ कि हम अप्लाई कर सकें। तो सिंपली हम क्या करते हैं, सिंपली हमारे पास एक वैल्यू लेते हैं जहाँ की उसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए अब प्रोडक्ट में इसी में हम दो वैल्यू ले लेते हैं। सपोज कीजिए हम इसको कॉपी करते हैं यहाँ से और यहाँ पे रखते हैं और यहाँ पे इसको रख लेते हैं, ठीक है, ये आ गया। अब जो है ये इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, देखिएगा ये फॉर्मूला लगा है। बट अगर इसको हमको करना है कॉपी तो यहाँ पे पेंट में जाके, है ना, यहाँ पे पेंट में जाके हमको क्या करना है, सिर्फ वैल्यू, सॉरी ये आपको मैंने बताया हुआ था, paste all clipboard add customize tool bar, right, ये टूल एक्सेस हो गया। पेस्ट ऑप्शंस में पेस्ट स्पेशल केस में जाएंगे तो हमें इसमें क्या चाहिए, सिर्फ वैल्यू चाहिए, राइट, हमें सिर्फ वैल्यू चाहिए। तो हमने वैल्यू पे क्लिक किया एंड यहाँ पे अब अगर हम डालेंगे तो ये कॉपी और ये पेस्ट, है ना, यहाँ से उठा लिया। अगर पहले उठा रहे थे तो ये फॉर्मूला था इसलिए नहीं ले रहा था, तो हमने यहाँ पे पेस्ट में जाके सिर्फ वैल्यू उठाना था, तो वैल्यू को सिर्फ कॉपी किया एंड then paste कर दिया। ये हमने ऑलरेडी एक पेस्ट में देखा था कि कैसे यूज करते हैं, तो आप प्रीवियस क्लास में जाके देख सकते हैं। अगर नहीं तो यहाँ पे आपके इसको कैसे कॉपी करते, क्योंकि आपका ये वन बाय वन उठाना पड़ता, तो इसलिए यहाँ पे या फिर वैल्यू राइट करना पड़ता। तो अब यहाँ पे हमें जो है इसका प्रोडक्ट वैल्यू चाहिए, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे वेरी सिंपल, आपको क्या करना है, इक्वल टू का साइन देना है एंड then proper product लिखना है, प्रोडक्ट। यहाँ पे देखिए प्रॉपर कैसे होता था, प्रॉपर का क्या यूज़ था मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। तो आप यहाँ पे प्रोडक्ट लगाना है, या प्रोडक्ट पूरा लिख लें यहाँ पे, या नहीं तो ये आपको सजेशन देता है, तो इसको आप क्लिक कीजिए, राइट, ये आ गया। एंड जो आपको करना है यहाँ पे, जैसे इसका कोमा आपको लगाना है एंड then फिर इसका, राइट, तो ये दोनों हो गया एंड इंटर कर दिया हमने। तो इसका वैल्यू हमारे पास क्यों नहीं आया, इसको हम देखते हैं। इस पे कोई फार्मूला नहीं है, इस पे कोई फार्मूला नहीं है, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है आपका बहुत ह्यूज है, है ना, इतना ज़्यादा, इतना का Multiply अगर हम करेंगे तो ये देखिए कितनी डिजिट आ रही है यहाँ पे, इसमें कितनी डिजिट आ रही है। Let's try it very simple way कि ये लेता है कि नहीं, है ना, क्योंकि इसका वैल्यू इतना ज़्यादा है दोस्तों, है ना, इसको अगर Multiply करें तो बहुत बड़ा वैल्यू आएगा। ये देखिए, है ना, +15 में आ रहा है, e raise to power 10 raise to power 15, तो इस तरह का वैल्यू आएगा। तो इसको थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं, दोनों सेम ही वैल्यू आ गई है, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वेरी सिंपल, हम यहाँ पे ले लेते हैं 15 20 12 ले लिया एंड 12 के बाद हमने 15 ले लिया। अब इसको इसी रेंज में हम लेके क्या करते हैं, इसको स्क्रॉल डाउन कर देते हैं। देखिए आ गया। अब हमें यहाँ पे फार्मूला लगाने में आसान होगा। ये हमने कैसे कर दिया 18 21 24 स्क्रॉल डाउन के, तो वो आपको मैंने क्लास सेकेंड में बताया था, आप जानेंगे। सपोज कि यहाँ पे 1 1 है, राइट, इसको अगर हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो 1 1 ही आएगा, है ना। और यहाँ पे जो है 12 15 था तो 18 21 ये जो है सीरीज में कैसे आ गया, तो वो मैंने आपको बताया था इसमें क्या ट्रिक है, तो आप क्लास जाके अटेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, इक्वल टू का साइन देना है एंड then product लिखना है, राइट। प्रोडक्ट आपने लिखा, प्रोडक्ट एंड आपको क्या करना है, ब्रैकेट क्लोज करना है और जिसको Multiply कर जितनी वैल्यू हो उसको ब्रैकेट के कोमा के साथ आप लिखते जाइए, आप ब्रैकेट क्लोज कीजिए एंड then enter कर दीजिए, वैल्यू आपके सामने होगी, राइट। जितना भी वैल्यू हो, सपोज कीजिए, अभी देख बताता हूँ, इक्वल टू प्रोडक्ट, जितना भी देख रहे हैं ना आप यहाँ पे आ रहा है वो सारा कुछ हम सीखने वाले हैं। Product and bracket close. अब देखिए हमें जितना, हमें सपोज कि ये भी लेना है, ये कोमा, फिर ये भी लेना है कोमा, फिर आपको ये भी लेना है, फिर comma and bracket close, enter. देखिए आ गई वैल्यू। तो उसी तरह यहाँ पे इसको ये हमने लगा दिया। अब इसको जो है हमें सभी पे यही फॉर्मूला लगाना है, सभी जो है रो पे यही वाला अप्लाई करना है फॉर्मूला। तो आपको सिर्फ स्क्रॉल डाउन कर देना है, आपको वैल्यू मिल जाएगा, टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सभी पे फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक बार जान गए। अगर मैनुअली भी करना है, अगर आपके पास वैल्यू नहीं है then you how you will do that, तो आपको इक्वल टू का साइन देना है एंड then फिर प्रोडक्ट लिखना है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट आपने लिखा एंड ब्रैकेट क्लोज किया। आपको कोई भी वैल्यू डालना है, सपोज कीजिए आपको 793978 एंड मल्टीप्लाई का साइन देंगे तभी गुना, मतलब मल्टीप्लाई होगा, गुना होगा। बट आपको यहाँ पे क्या करना है, क्योंकि प्रोडक्ट आपने एक फॉर्मूला लगाया है एंड then आपको क्या करना है, कोमा डालना है, राइट। एंड then फिर जाके यहाँ पे आपको क्या करना है, 957 जो भी वैल्यू है आपको कोमा ब्रैकेट क्लोज किया, इंटर किया, तो ये मल्टीप्लाई होके आया। आपने मल्टीप्लाई का तो साइन दिया नहीं, बट यहाँ मल्टीप्लाई होके आया because हमने प्रोडक्ट का फॉर्मूला यूज किया था, राइट। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, अगर इक्वल टू करते हैं, जो यहाँ पे वैल्यू हमने लिया था, क्या क्या वैल्यू लिया था, ओह सॉरी, अभी इसको हटा देते हैं, अभी देखिएगा सेम वैल्यू आएगा, ठीक ना। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कौन सा वैल्यू हमने लिया, ये दोनों लिया, तो इस दोनों को हम कॉपी कर लेते हैं। कर लिया कॉपी हमने। अब यही वाला देख लीजिए, इसमें हमने क्या कर लिया, गड़बड़ कर दिया इसको, क्या हो गया, हमने कॉपी कर दिया उसको एंड दूसरे पे रख दिया, दूसरे जगह पे कमांड रख लिया, है ना। हम फिर से इसको कर लेते हैं, देखिए इक्वल टू प्रोडक्ट। आप ऐसा प्रॉब्लम फेस हो रहा है ना तो आप सीखोगे, जब तक मैं एकदम सिंपली नॉर्मल से बता दूंगा सब सही सही, तो जब प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा तो आप सेम प्रॉब्लम कैसे फेस करोगे कि फिर घबरा जाओगे अगर इस तरह का आपको प्रॉब्लम आएगा तो, राइट। जब आप प्रैक्टिकल खुद करोगे तो इस तरह के आपके बहुत सारे, शायद हमसे ज़्यादा आपको जो प्रॉब्लम अभी यहाँ पे क्रिएट हो रहा है तो उससे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो, तो इसलिए जितना प्रॉब्लम क्रिएट होगा उतना आप ईजिली जो है उस कॉन्सेप्ट को समझ पाओगे, उतना जो है प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर पाओगे, राइट। तो ये देखिए प्रोडक्ट डाला हमने, प्रोडक्ट एंड ब्रैकेट क्लोज किया, कोई भी सिंपल वैल्यू डाल देते हैं 25, 25, राइट। इसकी वैल्यू 625 होनी चाहिए, हम मल्टीप्लाई का साइन नहीं दिए हैं। ये देखिए 625 हो गया। अगर सपोज कीजिए यहाँ पे हमने सिंपली क्या किया, 25 प्रोडक्ट का हमने फॉर्मूला नहीं लगाया, मैनुअली हम इसको कर रहे हैं 25 इंटू 25, तो ये भी देखिए क्या आया 625, राइट। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट को पता होगा ये चीज़ें जो बेसिक हैं, उनको जो जीरो से स्टार्ट किए हुए हैं, जिन्होंने एक्सेल कभी यूज़ नहीं किया, उनके लिए बहुत हेल्पफुल है, राइट। तो आप ये यूज कर सकते हैं, इसमें जितनी वैल्यू है आप लगा सकते हैं। सपोज कीजिए आप ये लिए आपने प्रोडक्ट एंड आपने क्या किया, ब्रैकेट क्लोज 12, 12, 1, ठीक है। ये देखिए क्या आया यहाँ पे, ये फॉर्मूला देखिए, ये सब प्रॉब्लम फेस हो रहा है। अगर यहाँ पे आप कुछ और सिलेक्ट कर लोगे तो फिर आपका काम नहीं होगा, फिर आप बोलोगे प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है, राइट। प्रोडक्ट एंड यहाँ पे 1 जो पहले सिलेक्ट किए थे 12 इंटू, है ना, जब भी आप इसको देखिएगा तो 120 हो आ गया, राइट। तो जितनी आपके पास वैल्यू है सभी को प्रोडक्ट के अंदर आप ब्रैकेट में कोमा के साथ रखेंगे तो वो प्रोडक्ट मतलब को मल्टीप्लाई होके आपका आंसर देगा, राइट। सो आज का क्लास इतना ही रखते हैं, फिर कल के क्लास में हम देखेंगे बहुत सारे various other thing, right, other formulas, if के formulas and other thing discuss करेंगे दोस्तों। और इसमें जो है चार्ट में जो है यहाँ पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे स्पार्क लाइन का एक ऑप्शन आता है, राइट, जो कि हमारे इसमें नहीं है एक्सेल सीट में। जब अभी हम इसको अपग्रेड करने वाले हैं दोस्तों, एक न्यू सिस्टम आएगा तो फिर मैं आपको फिर से जो है जो रेस्ट ऑफ चीज़ें, एडवांस चीज़ें जो हैं वो मैं आपको बताऊंगा, right. So all the best. आज का क्लास यहीं बाइंड अप करते हैं और कल मिलेंगे आपको वर्ड के लेक्चर के साथ। वर्ड का लेक्चर थर्ड जो है कल आपको मिलेगा। आज ये आपको मिल रहा है आपको एक्सेल का 22nd lecture, right. अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और ऐसे लोगों को ज़रूर शेयर करें जिनको कि एक्सेल की ज़रूरत हो, जो कि कोचिंग में जाके हज़ारों रुपया खर्च कर रहे हैं। आपके रिलेटिव्स को जो कि कंप्यूटर जिनके पास है वो धरा पड़ा हुआ है तो कुछ ना कुछ सीख लेंगे वो, राइट। और जो क्लर्क की जॉब करना चाहते हैं, जो कंप्यूटर में इंटरेस्ट रखते हैं, तो उनको ज़रूर ये सीखना चाहिए और पैसा जाके कोचिंग में वेस्ट नहीं करना चाहिए, राइट। और गवर्नमेंट जॉब डेफिनेटली आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी यूथ हैं वो डेफिनेटली अच्छा करियर बनाना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट की जॉब जो है फर्स्ट प्रेफरेंस है। तो उनके लिए उनको पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी कहाँ आ रही है। तो आपके पास जो बल्क में वैकेंसी आती है, लाइक रेलवे का हज़ारों वैकेंसी, एसएससी का हज़ारों वैकेंसी, डिफेंस पुलिस का हज़ारों वैकेंसी, तो ये सब बड़ी बड़ी वैकेंसी आपको पता चलती है। जो छोटी छोटी वैकेंसी है, जैसे 300 वैकेंसी आ गया, 400 वैकेंसी आ गया, किसी में 5 ही वैकेंसी आ गया, तो कोई किसी को पता ही नहीं चलता है। अगर पता भी चलता है तो बोलता है कि 1-2 वैकेंसी है, कौन अप्लाई करने वाला है। बट आप अप्लाई कीजिए। यहाँ पे आपको एवरी जो है नोटिफिकेशन प्रोवाइड आपको मिलता है एवरी डे, ताकि आपको पता चले एंड अप्लाई कर सको तो जॉब आपको मिल जाएगी, जो लोगों को पता ही नहीं होती है, राइट। सो दोस्तों all the best, please share करें इस वीडियो को दोस्तों के साथ एंड कमेंट ज़रूर करें अगर जो भी कुछ इम्प्रूवमेंट लाना चाहते हैं, जो भी आपको लगता है यहाँ पे कमी है तो डेफिनेटली मैं उसको इम्प्रूव करूँगा, वो आपके कमेंट पे डिपेंड करता है। So all the best, thank you for watching this video, good luck for your career. Thank you दोस्तों।